नमस्कार साथियों स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल धनराज शोट हेंड एकेडमी स्टेनो क्लासिस में दोस्तों आज का मारे डिक्टीशन है S.S.C. स्टेनो ग्राफर प्रिविएस येर डिक्टीशन गती 80 शब्द प्रति मिनट तो आज ये स्टार्ट करते हैं आज की रिक्टीशन 5 सेकेंड बाद स्टार्ट श्रीमान जी निर्यात व्यापार में व्रधी करना भारत के लिए बड़ी तातकालिकता बन गई है पिछले कुछ वर्षों में भारतिय अर्थ व्यवस्था को खोलते और निर्यात प्रतिवंद कम किये जाने के बाद से हमारा व्यदेश व्यापार का घाटा बहुत तेजी से बढ़ रहा है यदि घाटा कम नहीं हुआ और व्यदेशी भुकतान की कठिनाईया इस प्रकार बढ़ती रही तो सरकार को आयात पर किसी न किसी प्रकार के अंकुष पुनहें लगाने पढ़ सकते हैं कत है यह आशंग का निराधार नहीं है कि यदि व्यदेश व्यापार का संतुलन शीग्र ही नहीं सुधरा तो उद्योगों को कच्चा माल भरपूर मात्रा में आयात करने में कठिनाई आ सकती है सरकार का अभी यह सोचना ठीक है कि आयात पर अंकुष लगाने के बज़ाए निर्यात बढ़ा कर व्यदेश व्यापार के एसंतुलन को कम किया जाए पैरा भारत सरकार ने गत दिनों निर्यात व्रद्धी के लिए कुछ बड़ी रियासते की हैं पहली यह है कि निर्धन उद्योगों को कच्चा माल अंतरास्ट्रिय भावों पर उपलब्द कराया जाएगा ये सुविधा एक तरह से अबुद्पूर्व ही है सरकार निर्यात माल पर उत्पादन शुल्क तथा अन्य इस्थानिय शुल्क भी माफ कर देगी उद्योग संचालकों को सबसे बड़ी रियायत यह दी जा रही है कि उन्हें अपने कुल निर्यात मूल्यों का पांच से दस प्रतीशत धन को विदेशों में निर्यात प्रोत्साहन कारियों पर कर्ज करने की अनुमती होगी इन कई सुविधाओं को कम नहीं माना जाना चाहिए पहले से प्राप्त सहूलियतों को मिलाकर निर्यात प्रोत्साहन पैकेज अब काफी बड़ा हो गया है उद्योगों को नया पूंजीगत माल तथा मशीन संयत्र फाल्तु कलपुर्जे तथा नविंतम टेकनलोजी के आयात की चोट पहले ही मिली हुई है लेकिन निर्यात में क्रशी के लक्षे किसी भी वर्ष पूरे नहीं हो पाते जैसा की पिछले दिनों प्रधान मंत्री ने कहा था की भारत के संगठित शेत्र में बड़े उद्योग निर्यात के संबंद में अपना दाइत्व निभा रहे है चोटे उद्योग जिन्हें अपेक्षक्रत कम सहूलियतें दी गई हैं वे निर्यात बढ़ाने में आगे हैं अब क्रशी शेत्र में भी निर्यात करने लगे हैं विराम भारत सरकार के उद्योग मंत्राले ने सार्वजनिक उद्योगों पर भी दबाव बढ़ाना शुरू किया है कि वे निर्यात ब्रदी में सहयोग दें श्रीमान जी वह संतोष की बात है कि अब वे भी इस बारे में गंभीरता से विचार कर रहे हैं उनमें से कुछ ने अपनी तीन वर्षिये निर्यात योजनाएं सरकार को पेश कर दी और शेश करने वाले हैं निर्यात बढ़ाने के गंभीर प्रयास नहीं किये गए तो मुसीवत में फस सकते हैं क्योंकि 1985 में विदेश व्यापार घाटा पहली बार 85,000 करोड रुपए को पार कर गया है जब तक यह घाटा बना हुआ है तब तक हम अपनी अर्थ व्यवस्था को सुद्रड नहीं मान सकते यह ठीक है कि घाटा मुक्यत है खनिज तेल खाद्य तता ऐसी ही कुछ अन्य चीजों के भारी आयात के कारण है लेकिन यह भी सत्य है कि पेट्रोलियम तता अन्य कच्चे माल के कुछ बड़े आयातक देश भी दुलब मुद्राओं के विशाल कोश बना कर बैठे हैं यदि हम सच्चे दिल से प्रयास करें तो शीग्र ही अपने विदेशी वियापार का संतुलन अपने पक्ष में कर सकते हैं विराम पैरा प्रधान मंत्री ने न्यूजीलेंड में भारतिय समुदाय के लोगों को संबोधित करते हुए हमारे निर्यात वियापार से संबंदित कुछ महत्वपून बातें कही हैं निर्यातकों को माल की किस्म सुधारने की जो सलाह उन्होंने दी है वह न केवल उचित है बलकी सम्यक भी है बड़े अफसोस की बात है की सरकार द्वारा दी गई अनेक सुविधाओं के बावजूद भी सुधार की और विशेश ध्यान नहीं दिया जाता विराम गटिया माल विदेशी बाजारों की प्रतियोगिता में टहर नहीं पाता है इससे न केवल हमारे देश की साख को नुकसान पहुँचता है बलकी निर्यात कम होने के कारण आर्थिक हानी भी होती है निर्यात आशातीत नहीं होने के कारण देश के सामने आज जबर्दस्त आर्थिक संकट खड़ा हो गया है सरकार इस बात से चिंतित है यदि विदेश व्यापार की मौजुदा स्थती जारी रही तो घाटे की रकम काफी बढ़ सकती है अगर इस घाटे को रोकने की कोशिश नहीं की गई तो हमारी अर्थ व्यवस्था चर्मरा जाएगी विकास की गती मंद पढ़ जाएगी पैरा सरकार ने पिछले वर्षों में निर्यात व्रधी के लिए उद्योगों को भली भाती कई सहूलियतें दी हैं असल में अनिक प्रकार के माल को उन्मूलन आयात वस्थूओं की सूची में शामिल करना भी भातीय उद्योगों को भारी छूट है लेकिन भार्तिय उद्योगों ने निर्यात बढ़ा कर दोलब मुद्रा कमाने की अधिक चिंता नहीं की है वे अपना माल ने तो अंतराश्ट्रिय मान दंडों के अनुसार बनाते हैं और न उत्पादन लागत कम करने का दिल से प्रयास कर रहे हैं विराम उनकी कोशिश यह है कि विदेशों से कच्चा माल आयात करके उत्पादित माल को अच्छे मुनाफे पर देश में ही बेच दिया जाएं विराम उनकी लगातार यह मांग रहती है कि उत्पादन शुल्क की दरें कम की जाएं देखा जाएं असलियत यह है कि भारतिय उद्योगों की निर्यात व्रद्धी में कोई दिल्चस्पी नहीं है पून विराम तो दोस्तो यह थी हमारी आज की SSC स्टनोग्राफर की प्रिवेस यर 2016 की डिक्टीशन जो की 80 शब्द प्रतिमिनट की गती से बोली गई थी आशा करते हैं आप सभी को डिक्टीशन पसंद आयोगी तो प्लीस कमेंट बॉक्स में कमेंट करें और अभी तक आपने हमारे चनलन को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शेर करना ना भूले धन्यवाद